हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? बच्चों, ये वीडियो क्लास फोर्थ English के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। बच्चों, कुछ ही दिनों बाद आपकी वार्षिक परीक्षा शुरू होने जा रही है, तो उसी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ English का पेपर, जो महत्वपूर्ण पेपर है बच्चों, आपका जो वार्षिक का जो पेपर आएगा वो इसी तरह का पेपर आएगा। तो आप क्लास फोर्थ के स्टूडेंट्स हो तो इस पेपर को आप ज़रूर देखिएगा। इस पेपर में मैं आपको साथ में इसके उत्तर भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और पास में जो रेड कलर में सब्सक्राइब जो लिखा हुआ है उस बटन को भी दबा दीजिएगा और लाइक वाला जो बटन है अंगूठे का निशान वाला, उसको भी आप दबा दीजिएगा। तो देखिए बच्चों, आपका जो पेपर होगा वार्षिक परीक्षा का वो पचास नंबर का होगा और टाइम आपको मिलेगा पेपर करने के लिए दो घंटे तीस मिनट मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले देखो बच्चों, सबसे पहले कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है। ऑब्जेक्टिव टाइप जिसको अपन एबीसीडी वाले प्रश्न बोलते हैं। आपको इन चार ऑप्शन में से एक सही ऑप्शन को लिखना होगा। तो पहला देखिए, ऑलवेज ड्राइव, कि हमेशा चलाइए योर व्हीकल, अपना यातायात का साधन, कौन सी साइड में, यानी हमेशा आपको साधन चलाना चाहिए, कौन सी यानी कि साइड में चलाना चाहिए। तो बच्चों इसका उत्तर क्या होगा, आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा मेरे को। इसका उत्तर होगा बी, हमें लेफ्ट साइड में चलाना चाहिए। तो आप यहाँ पे क्या भर दोगे, बी भर दोगे। ठीक है बच्चों, अगला देखिए, what is the name of our country, कि व्हाट इज़ द नेम, क्या नाम है हमारे देश का। तो बच्चों आप सबको पता है हमारे देश का क्या नाम है, इंडिया। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा इसमें। अगला देखिए बच्चों, day, write the opposite word. Day का मतलब क्या होता है, दिन। दिन का अपोजिट विलोम शब्द क्या होगा बच्चों, नाइट होगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, दिन का नाइट, ए आपको लिख देना है। अगला देखिए, hospital, write the correct meaning. आपको क्या करना है, हॉस्पिटल का हिंदी अर्थ लिखना है। हॉस्पिटल को अपन क्या बोलते हैं हिंदी में, चिकित्सालय बोलते हैं, अस्पताल बोलते हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसमें बच्चों सही हो जाएगा। अगला देखिए, किसान शब्द के लिए अंग्रेजी में सही अर्थ। किसान को क्या बोलते हैं बच्चों, किसान को बोलते हैं फार्मर। क्या बोलते हैं, फार्मर। तो इसका पांचवे का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बच्चों। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है बच्चों कि व्हेन आर बोर्न, of Kalpana Chawla, कि कल्पना चावला का जन्म कब हुआ बच्चों? तो 17 मार्च को हुआ। तो ऑप्शन ए आ जाएगा इसमें, और ऊपर वाले में किसान वाले में भी क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। अगला देखिए बच्चों, रिक्त स्थान में छूटे हुए अक्षर भरने हैं, मिसिंग लेटर वाले हैं, M A N G O, तो क्या आ जाएगा बीच में? मैंगो, और इसमें क्या आ जाएगा? ओ, बॉय। तो M A N G O, mango की स्पेलिंग लिखनी है पूरी, और इसमें बी ओ वाई की लिखनी है। अब देखिए आपको अपोजिट लिखना है। अपोजिट का मतलब विलोम शब्द। ब्लैक का क्या हो जाएगा बच्चों? ब्लैक मतलब काला, और वाइट का क्या हो जाएगा? सफ़ेद, W H I T E. कम का मतलब क्या होता है? आना, और गो का मतलब क्या होता है? जाना। तो क्या हो जाएगा? जी ओ गो। क्या हो जाएगा? गो हो जाएगा इसका। ठीक है बच्चों, तो आप सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबा देना। अगला देखिए, person who teaches the children, आपको वन वर्ड लिखना है कि एक पर्सन जो क्या करता है, बच्चों को पढ़ाता है, जो पढ़ाता है उसको क्या बोलते हैं? टी से शुरू होता है, टीचर होता है, तो टीचर की आप स्पेलिंग लिख दोगे T E A C H E R. अगला देखिए, फलों का राजा किसे कहते हैं? तो मैंगो को कहते हैं, M A N G O, mango को लिख देंगे स्पेलिंग। ठीक है ना बच्चों। इस तरह से देखिए दसवां प्रश्न, आपको पांच डोमेस्टिक एनिमल नेम लिखने हैं, काऊ की स्पेलिंग, डॉग की स्पेलिंग, ठीक है, ये आपको पांच नाम लिखना है, पिग की स्पेलिंग, डंकी की, कैमल की। उसके बाद ग्यारहवां प्रश्न देखिए, आपको डेज नेम लिखने हैं, सप्ताह के दिनों के नाम, संडे मंडे आपको स्पेलिंग लिखने हैं, या आप मेरे को लिख के बताओगे कमेंट बॉक्स में। उसके बाद कलर्स नेम लिखने हैं, रेड वाइट ब्लू, ये दस लिखने हैं। ठीक है ना बच्चों। अब देखिए आपको ए से बी मिलाना है। डॉक्टर को किससे मिलाएंगे? डॉक्टर को क्या बोलते हैं? चिकित्सक। ठीक है। टीचर को किससे मिलाएंगे? टीचर किसको बोलते हैं? अध्यापक। फार्मर को किससे मिलाएंगे? किसान से। चिल्ड्रन को बच्चों किससे मिलाएंगे? चिल्ड्रन का मतलब क्या होता है? बच्चे। और स्टूडेंट का मतलब क्या होता है? छात्र। ठीक है ना बच्चों। उसके बाद देखिए आपको मीनिंग लिखना है, बहुत ही अच्छे अच्छे मीनिंग है। खरबूजे को क्या बोलते हैं बच्चों? Musk melon, M U S K M E L O N, musk melon. आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा इसकी स्पेलिंग। आम की आप लिख ही दोगे mango, M A N G O. केले की आप लिख दोगे बनाना। और तरबूज की आप मस्क की जगह क्या लगा दोगे? वाटर। क्या लगा दोगे? वाटर। और आगे क्या लगा दो? मेलन। ठीक है ना बच्चों। और ये आपको क्या करनी है, एक काऊ पे पैराग्राफ लिखना है। तो बच्चों ये रही आज की आपकी वीडियो। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching.